आपको बता दे जनपत कानफूर की तैसी बिल्लॉर की और ताहर पुर गाउं में सरकार के दोरा अवन टित फेका देशी शराब खोले जा रहे हैं जिसे वहाँ ग्राम वासियों में काफी रोश है, महा की महलाओ का कहना है कि कुरोना वैस्विक महमारी के चलते जहां एक तरफ सभी रोशकार बंध होने की कारण दोवक्त की रोटी चलाने में भी मुश्किल हो रहे हैं तो वहीं सरकार दोरा गाउं में शराब ठेकी खुलने से पुरुष शराब पीने की आदी हो जाएंगे साथी जिससे घर की जीविका बंध है वहीं घर में आए दिन विवाद होते हैं साथी जिसको लेकर समाजादी पार्टी की सभानेत्री रशना सिंग महिलाओं के बीच पहुची और उतहार पुर में सरकारी ठेका शराब खुलने के विरोत पे बिलौर विदान सभा की सभानेत्री रशना सिंग ने रमेड़ो के साथ प्रदर्शन किया साथी उपचिला दिकारी के अनुपस्तिती में नायब तहसीलडार ने काउँ पहुच कर ग्यापन भी लिया साथ ही नहीं तहसीलदार ने ग्यापन लेकर महिलाओं से कहा है कि वो जल से जल उच्छा धिकारी तक पहुचाएंगे कर दो वक्त की रोटी चलाने को मुस्किल हो रही है वहीं सरकार गाउं में सराप पीने के लदी हो रहे हैं जिससे घर की जीर का बंद रही है अगर इसा नहीं होता है तो ग्राम की सभी मैलाओं के शाथ उन सभी समाजवारी सब्सकों पर उतरने को मजबूर हो जाए एग मैं हो टीव उने डा नियूस के लिए मोहमाद अफाक की रिपोर्ट कानपुर मत्रा के थाने नौचील इलाके के गाओ इदल गड़ी के समीब उसवक्त एक तरदनाक हासा गड़ी तुआ जब तेज रफटार ट्रक ने सामने से टैंपो में टकर मार दी जिसमें सवार दो लोगों की मौके पर ही मौत हो गए और एक कमभी रूप से खायल हुआ है जिसे अस्पताल में भट्टी कराया गया है साथी बताया जा रहा है कि ट्रक तेज रफटार से अलिगड की तरफ से आ रहा था तब ट्रक ने टैंपो में सामने से टकर मार दी के टकर इतनी भीशन थी के टैंपो पूरी तरे छती ग्रस्त हो गया साथ ही में ट्रक चालक ट्रक छोड़ कर मौके से फरार हो गया